आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, the question says that which one of the following statements is correct in context of constructivism. Okay, so सबसे पहले हम जानते हैं कि constructivism होती क्या है। ओके, तो ये जो होती है क्या करती है, इंफेसाइज करती है लर्नर को। ओके, यानी कि जो सीख रहा होता है, यानी कि स्टूडेंट्स, उसको कंस्ट्रक्ट करना, यानी कि कंस्ट्रक्टिंग, कंस्ट्रक्टिंग न्यू इंफॉर्मेशन, ताकि वो हमेशा क्या गेन कर पाए, नई नई इंफॉर्मेशन ले पाए किसी भी सब्जेक्ट के रिलेटेड। ओके, उसके बाद यहाँ पे जो होता है वो एक्सपीरियंस गेन करता है। क्या करता है, एक्सपीरियंस गेन करता है। उसके बाद जो है इस ये जो है उसमें क्या रिक्वायर्स होती है, child to be a problem solver. यहाँ पे क्या करता है वो सॉल्वर बनता है प्रॉब्लम का। उसके बाद जो है उसके पास क्या आती है, साइंटिफिक, यहाँ पे साइंटिफिक जो है उसके पास इन्वेस्टिगेटर बन जाता है। मीन्स उसका जो सोचने का तरीका होता है वह क्या होता है कि वो हमेशा कुछ ना कुछ जो है खोजता रहेगा। ओके, क्या हो जाएगा, साइंटिस्ट सॉरी साइंटिफिक इन्वेस्टिगेटर की तरह। ओके, यानी कि वो कुछ ना कुछ खोजता रहेगा नई चीजों को। उसके बाद जो है constructivism जो होती है वह क्या करती है, रिप्रेजेंटेड होती है as a spiral, as a spiral shape. Okay, उसको क्या कहते हैं, स्पाइरल शेप। ओके, उसके बाद जो है ये जो है कहाँ पे होती है, स्टूडेंट्स में क्या करता है, गेन करवाता है। ओके, गेन करवाता है पावर थ्रू देयर एक्सपीरियंस। किसके थ्रू, एक्सपीरियंस के थ्रू। ओके, उसके बाद जो है constructivism जो होती है यहाँ पे उसका काम क्या होती है, द बिगेस्ट रोल जो होता है teacher is to encourage the student to keep on learning. और क्या कर रहा होता है वो वहाँ पे लर्निंग मतलब कर रहा होता है, हमेशा अपने स्टूडेंट को सिखा रहा होता है और उससे क्या होता है वो रिफ्लेक्ट होता है उसी से। ओके, क्या करते हैं, रिफ्लेक्टिंग। तो हम चलिए एक एक करके ऑप्शंस में जाते हैं। पहला जो दे रखा है कि knowledge is delivered by specialist. ऐसा नहीं होता है कि नॉलेज बस जो है स्पेशलिस्ट ही डिलीवर करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाता है हमारा, गलत हो जाता है। सेकेंड है कि development of insight in learner.
ये जो है यहाँ पे क्या हो जाता है, डेवलपमेंट ऑफ इंसाइट का मतलब ये हुआ कि जिसे हम क्या बोलते हैं, सूक्ष्म दृष्टि, यानी कि लर्नर के अंदर क्या वो जगाता है, डेवलपमेंट करवाता है गहरी पहुंच को और सूक्ष्म दृष्टि को। ओके, तो ये ऐसा नहीं होता है। ओके, तो ये गलत हो जाता है। उसके बाद थर्ड है कि knowledge is delivered to students using various skills. Yes, ये जो है सही आंसर होगा। वेरियस स्किल्स में क्या हो सकता है, यहाँ पे लर्निंग हो सकती है, है ना। उसके बाद क्या हो सकता है, राइटिंग हो सकता है। क्या हो सकता है, राइटिंग। ओके, कुछ भी अगर वो सीख रहा है और वो क्या कर रहा है, नॉलेज डिलीवर हो रहा है किसके यहाँ, स्टूडेंट्स के पास। ओके, उसके बाद हमारे पास फोर्थ ऑप्शन क्या दे रखा है कि learner gain knowledge from books. ऐसा नहीं होता है कि जो लर्नर है इसमें constructivism में जो है वो क्या कर रहा होता है, नॉलेज गेन कर रहा होता है। तो हमारा जो सही आंसर मिला है वो थर्ड वन है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।